जिन्दगी एक सफर है सुहाना यहां कल क्या हो किसने जाना जिन्दगी एक सफर है सुहाना यहां कल क्या हो किसने जाना चांत तारों ते चलना है आगे आत्मानों ते पड़ना है आगे अरे चांद तारों से चलना है आगे आत्मानों से पढ़ना है आगे पीछे रहे जाएगा ये समाना क्या हो किसने जाना आज जिन्द की एक सफर है सुहाना यहां कल क्या हो किसने जाना औदले, ओडले, ओडले, ओ… हस्ते काते जहां से गुजर दुनिया की तू परवान कर मुश्कुराते हुए दिन बिताना यहां कल क्या हो किसने जाना आज जिन्दगी एक सफर है सुहाना यहां कल क्या हो किसने जाना किसने जाना यहां जाना यहां कल किसने जाना यहां मौत आनी है आएगी एक दिन जान जानी है जाएगी एक दिन ऐसी बातों से क्या घबराना यहां कल क्या हो किसने जाना जिन्देगी एक सफर है सुहाना यहां कल क्या हो किसने जाना कर दो गॉताश यहाँ मैं ऑठ्यक्त मैं उत्मसान थादाऊ משे जाना झालो उत्मसा देसे जाँक दोत शन्साना औरुल मैं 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 झालो कर दो कर दो हुसन पहाडों का क्या कहना के बारों महिनी यहां मासं जाडों का क्या कहना के बारों महिनी यहां मासं जाडों का रुत ये सुहानी है मेरी जान रुत ये सुहानी है के सर दी से डर कैसा संघ गर्म जवानी है के सर दी से डर कैसा संघ गर्म जवानी है के संघ गर्म जवानी है हाँ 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 तुम परदे से इधर से आए आते ही मेरे मन में समाए करूं क्या हाँ हाँ से मन निकला जाए चोटे चोटे जरने है के जरनों का पानी चुके कुछ वादे कर रहे है चरने तो बहते हैं असमले पहाडों की जो हायम रहते हैं खिले खिले पूलाओं से भरी भरी वादी रात गी रात में किसने सजादी लगता है जैसे यहां अपनी हो शादी क्या गुल गूटे हैं पहाडों में ये कहते हैं परदेशी तो छूटे हैं हाथ है हातों में तरस्ता कटा ही गया इन प्यार थी बातों में दुनिया ये गाती है सुनो जी दुनिया ये गाती है कि प्यार से रसता तो क्या जिंगी दखते जाती है कि प्यार से रसता तो क्या जिंगी दखते जाती है कर दो कर दो दिल घून देता है दिल घून देता है दिल डूंड़ता है मेरे पास तो खेर शब्दी नहीं होता है वोलने के लिए असी मिट इसको कहना ची अव इसमर नहीं पहले हमारे लिए हम लोग ने सबने बहुत कोशिश की ती और मुझे लगता है इस कोशिच में हम 100% कामयाब रहे और हम चाहते हैं कि एसे प्रोग्राम हम हर साल करें हर साल कर और रामपुरा वालों को जोड़ते जाएं दो साल की जो आपकी जो यात्रा थी ये और आज अपन गांदी सागर में हो भारत माता के ठीक पीछे खड़े हुए हैं पूरा रामपुरा गुरुब जो किसे समय में एक साथ रहा करता था कैसा फील आप पते आपने बहुत काहिए हमने नंषा मारों किर deben की मिलन चमारो ना कि मवाट ऑफ यह भी चलाते हैं इन दौर ने तूसका नाम है घृति यह फिर यह पहले कभी आप यह पर है यह पहला मोका है हम इतने विद्वाकोछ में रहे इतने साल से उत्सार अग्ण है और इतना खुशी है कि सब की इच्छा है कि हम हर साल यहां पर आए प्रोग्राम मनाए और अगली वार मेरा एक साथ सोच है कि एक दिन यहां रुके हम सब लो और सब एक साथ अच्छी पिकनिक मनाए और अच्छे से रहें और मैं सोचता हूँ कि यह प्रोग्राम अच्छे से चलता रहे हर साल और जोड़ेंगे और इसमें एक यह चीजी किसा भी तो मित्र जुड़ें, उनके परिवार जुड़ें, और लोकल लोगों की जवाबदारी है, कि वो सभी लोकल लोगों को साथ में जोड़ें, पता नियुद मेरे को दिखें नहीं, जो जो खासकारी करता है, वो हैं और उनके सा लेके हो सकता है कि हर प्रोग्राम bononia कि एक कु Comics कमिया रहती है और हम उसका अब लोकन भी करेंगे घेन हमारे इस्थानी मिख्रत है और उस्फानीयों को को जब दादा शामिल करने की कोशिश करेंगे ताकि हम रामपुरा की संस्रति और रामपुरा की जो हमारा कल्चर है उसको जिन्दा रख सकें तो हम इसको थोड़ा और भवे रूप देंगे और अगली बार हम टार्गेट करेंगे कि कम से कम हम 500 लोगों का एक सम्मेलन करें इस किसी कारण वर्श कुकि लंबा समय हो जाता है और किसी के परिवार में कोई गमी कोई शादी इस तरीके की प्रक्रियाओं से हर परिवार को गुजरना पड़ता है तो हम इस बार सौ नंबर तक पहुचे हैं एक सो पांच लोगों तक पहुचे हैं और फिर भी हमारे इस अज तक पहुचे हैं जिस मौर देन हंडेट परसेंट तो हम उससे बहुत खुशे हैं और सबके साथ खुशियां माटने आए हैं और खुशियां ही माट रहे हैं थैक दिनेश जी करता हैं आज सब बिदा हो जाएंगे सब चले जाएंगे कैसा फिल किया दो दिन आपने साह अच्छी तरीके से अगनाइस किया और संख्या भी जितना एक्सपेक्ट कर रहे थे उतनी आ गई है पर फिर भी मेरा एक सुझाओ था कि आगे स्ट्राइब का प्रोग्राम किया जा है तो हर शहर में जैसे इंदौर है मंसोर है बंबे है ऐसे मतलब निमज है इन शहरों में बहुत सारे रामपूरावासी हैं तो कि वहां रेरे अपना व्यवसाय कर रहे है या किसी सर्विस में है अच्छी जॉब पे है उन सभी को एकत है एक आदमी नहीं कर सकता है वहां के लोकल जो भी अभी यहां पाइटिसिपेट कर रहा है उसमें किसी एको इंचाज बना दे का मतलब है कि हमको जोड़ पाए जोड़ने के लिए एक लोकल रेक्टी होना चाहिए जो एक जवाबदाई ले ले एक कोई बहुत बड़ा काम नहीं पहुचा समय देने की जरूत नहीं है आजकल मीडिया इतना फास्ट है लोकल ग्रूप्स बना ले जैसे हमने दोहा में र रहते थे अभी भी आप रहते हैं क्या बदला साब को नजर आता है रामपुरा में पहले में और आज में थोड़ी सड़के अच्छी हो गई है पहले जो फर्शियां लगी होई थी और उसी कान जो जितने गड़े थे उसी कान अभी कॉंक्रिट रोड अच्छा हुआ है बा भी आज में दरगहा तो दरगहा मैं जो मुझे डवलोप्मेंट दिखा रहे रिमार के बाद कोई भी बाहर से आता है तो लगता है कि वागश में जगे है जहां कि कुछ एक डिलोप्में दिखाए गए यह सब एक सामोई प्रयास से उआ एक समाज इकर्ट आफरा हुआ उन जाना है तो रामपरा कोन है वहां पर मुझे एक आइडिया हो गया है मुझे को जरौत है तो मेरी जरौत पूरी रह सकते हैं या मुझे वह सही हो पिसको बिल्कुल बिल्कुल आप चिंद्व हिमत करो में हम जुड़ा हूं मैं साथ में हूँ और मैंने तो इनको बोला है है की नहीं हो रहा है प्रोग्राप क्योंकि मेरी साइट सारी फ्लाइट्स हो गई है मुझे आना है कि आपकी पतिदेव की पूरी शिक्षार अंपरा में हुए और उनके साथ आप इधर आएक शेत्र में गानिसागर भी आपाई कैसा पील क्या कहीं है आप अच्छा लगा क कम से कम इनके जो मित्रो थें और जो जिनके साथ पढ़ करें जिस बेर में है जिस कॉछल आप है तो ऐभा कि आपकी में क्या विजन था आने से पर आरा hacen लेकर तो कैसा रामपुरा होगा यह कैसे वहां पर रहते होंगे किस तरीके का वहां का कल्चर हो क्या सोचाता है यहां के बहुत ही अच्छा लग रहा जो कल का दिन बिताया वह तो अच्छा था ही और आज के दिन को लेकर लग रहा है कि कहीं वो जल्दी समय ना आ जाए कि कहीं पिचुड़ने का समय आ जाए ऐसा लग रहा है सब लोगों के साथ रहे और ऐसा लगता है कि यह समय वापस जल्दी आए वापस मिलें आपको नामपुरा से क्या कनेक्शन ही यह बुच्छला मेरा नानिहाल है चुटी नहीं मिलेगी नहीं मिलेगी तो मैंने हम इसे कहा था कि देखेंगे पर जब प्लान बना शुरू हुआ तो कोई स्कोप ही नहीं था कि इस ऑप्शन को छोड़ना है और सच में एक पल के लिए लगा था कि सारी जे जनरेशन है उसमें हम क्या करेंगे पर ऐसा फिल नहीं हुआ और यह अच्छा था और अग सब्सक्राइब करेंगे लिए और अब मैं जैपुर में ही प्राइवेट इंस्ट्यूट में एसेसंट प्रफेसर को अब लगा और रामपुरा से और खतर से रहा है तो राजापुरे परिवार के साथ तो लोगों के साथ है कुछ बताएं यह इन समारों की ओजना कुछ मही पहले एक उफसाही ग्रूप हमारे साथी लोगों ने की थी और मुझे भी बहुत इंतजार था इन्होंने बहुत महनत से की और इतने लंबे समय बाद हम लोग अलग-अलग कोनों में जो बैठे हुए हैं दुनिया के अलग-अलग कोनों में वो सब दो दिन साथ गुजार हो रहा है और रामपुरा के साथ जो हमारा बांडिंग है वो फिर से रिवाइब हो गया हूँ हम्हारे प्रेम भाई इने ये प्रेम जगाया नाम उनका प्रेम है तो प्यार तो हो नहीं है ना कैसा फिल किया अपको कि जो कुछ मैंने फील किया पिछले तीन दिनों में मैं उसको डिस्क्राइब नहीं कर सकता कैसे क्या देखा रामपुरा जो देखा एक तरफ पहाड एक तरफ सागर पहाड की तलटी में बसाओं और विशेशता यह थे कि यह गाव नहीं लगता फिर क्या लगता आपको यहां के जब मैं कि मैं आटेवेंचर को बहुत लौser करता हूं और को प्रेमी हूं। जब मैं घूम रहा था तो मैं कुद्रत को भूल गया जो यहां के कुद्रती लोगते उनसे पयार हो मुले मुझे उनकी आपस की बातें उनकी बाच्पन की बातें वो जो मैंने कल बी बताया था कि मैंने जो मैंने मिस्की अपनी लाइफ में वह नहीं मैसूस किया और यहां के लोग पता नहीं कितने भावोग उया पर शायद उस उस हॉल में बैठे कल मेरे आशू निकला एक आपटा दो बहुत कुछ आपने खंडर देखे किन देखे खंडर बहुत देखे बहुत खंडर ही होते हैं और बहुत खुब सुरत होते हैं और अगर जिन्दगी में शक्षम रहा एक और प्लेस थी पंचु देवरा बहुत इसको देखा आपने पंचु देवरा देखा आपने में नाम से शायद में नाम याद रखने में उत्रब वहां पर प्रेम भाई की बहुत सरी यादे जुड़ी वह दिखे ने दिखे आपने तो अब प्रेम भाई ने कुछ इज़े पबली के लिए मैं बता नहीं सकता है झाली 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 Прав प्रेम जपने में बता है एक रास्ता है जिन्दगी जो धम गए तो कुछ नहीं ये कदम किसी मुकाम पे जो जम गए तो कुछ नहीं एक रास्ता है जिन्दगी जो धम गए तो कुछ नहीं एक रास्ता है जिन्दगी जो धम गए तो कुछ नहीं तो छोड़के ना जा तो वापस आ जा वो हुसन के जलवे हो या इश्क की आवाजे आजाद परिंदों की रुकती नहीं परवाजें जाते हुए कत्मों से आते हुए कत्मों से भरी रहेगी राह गुजर जो हम गए तो कुछ नहीं एक रास्ता है जिन्दगी जो धम गए तो कुछ नहीं ये कतम किसी मुकाम में जो जन गए तो कुछ नहीं हुए आज मासम बड़ा बैमान है बड़ा बैमान है आज मासम आज मासम बड़ा बैमान है आज मासम आने वाला कोई तूपन है कोई तूपन है आज मासम आज मासम बड़ा बैमान है आज मासम क्या हुआ है हुआ कुछ नहीं है क्या हुआ है हुआ कुछ नहीं है बात क्या है पता कुछ नहीं है मुझसे कोई खता हो गई तो इसमें मेरी खता कुछ नहीं है खुब सूरत है तू रुत जवान है आज मासम हो आज मासम बड़ा बैमान है बड़ा बैमान है आज मासम कर दो दो आज मासम कर दो आज मासम कर दो खता है काली काली घटा डर रही है काली काली घटा डर रही है ठंदिया है हवा भर रही है सब को क्या क्या गुमा हो रहे है हर कली हम पे शक कर रही है कूलों का दिल पे कुछ बद्धुमान है आज मौसम चलते चलते मेरे ये गीत याद रखना कभी अलविदा न कहना कभी अलविदा न कहना चलते चलते मेरे ये गीत याद रखना कभी अलविदा न कहना कभी अलविदा न कहना रोते हसते बस यू ही तुम गुन गुन आते रहना कभी अलविदा न कहना कभी अलविदा न कहना कभी अलविदा न कहना प्यार करते करतेareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareareare इन ही बहारों के आचल में ठकके सो जाएंगे सपनों को फिर भी तुम यूँ ही सजाते रहना कभी अलविदा ना कहना कभी अलविदा ना कहना चलते चलते मेरे ये की इत्याद रखना कभी अलविदा ना कहना कभी अलविदा ना कहना बीच राह में दिल बर बिछड जाएं कहीं हम अगर और सुनी सी लग तुम्हें जीवन की एडगर बीच राह में दिल बर बिछड जाएं कहीं हम अगर और सुनी सी लग तुम्हें जीवन की एडगर हम लोट आएंगे तुम यूहीं बुलाते रहना कभी अलविदा ना कहना कभी अलविदा ना कहना चलते चलते मेरे ये गीत याद रखना कभी अलविदा ना कहना कभी अलविदा ना कहना रोते हसते बस यूही तुम गुन-गुनाते रहना कभी अलविदा ना कहना कभी अलविदा ना कहना व हुँ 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 चुल